Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में हम for state quota counselling update के बारे में बात करेंगे। एमसीसी के counseling के बारे में मैं आपको बता दूं कि इसका शेड्यूल 8 जनवरी 22 को आने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी थी, मगर किसी एडमिनिस्ट्रेटिव कारणवश ये एक दो दिन के लिए डिले हो गया है। मगर आप जरा भी टेंशन नहीं लें, ये शेड्यूल एक दो दिन के अंदर अंदर जल्दी ही रिलीज हो जाएगा। अब बात करेंगे हम state quota counseling के बारे में। तो सबसे पहले हम हिमाचल स्टेट की counseling update के बारे में बात करेंगे। तो हिमाचल स्टेट के जो choice filling का ऑप्शन है वो टेंथ जनवरी 22 लास्ट डेट है इसकी। तो आपने जो भी कॉलेज चॉइस करनी है वो टेन दिसंबर 22 से पहले आप इसमें चॉइस फिल कर दें। चॉइस फिल करने के लिए आपको इसकी वेबसाइट पर जाना होगा। इस बार जो ये counseling करवा रहा है वो Atal medical and research university Himachal द्वारा करवाई जा रही है। तो इसमें आप इसकी website A M R U H P dot A C dot in पर जैसे ही विजिट करेंगे, आपने ऑलरेडी registration कर रखा है तो इसमें आप थ्री लाइंस पर क्लिक करेंगे। तो थ्री लाइंस पर क्लिक करने के बाद में इसमें M B B S B D S counselling पर क्लिक करना है और यहाँ पर लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपके पास प्रोफाइल और प्रेफरेंस का ऑप्शन आ जाएगा। इसमें आपने प्रेफरेंस दे देना है कॉलेज वाइज। नंबर वन पर कौन सी कॉलेज देनी है, नंबर टू पर कौन सी देनी है, तीन पर कौन सी देनी है, तो इस प्रकार से आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो जिन्होंने मैनेजमेंट कोटा के लिए अप्लाई किया था हिमाचल प्रदेश के लिए, तो मैनेजमेंट के लिए यहाँ एक ही private यूनिवर्सिटी है, महर्षि मार्कंडेश्वर। तो ये सोलन में है और इसमें जो admission होना है वो मैनेजमेंट कोटा के अंडर admission होना है। इसमें कुछ government की सीटें भी हैं state quota की। तो जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं वो इसमें एक ही यूनिवर्सिटी का ऑप्शन अवेलेबल है, इसमें एक ही private कॉलेज का ऑप्शन अवेलेबल है मैनेजमेंट के लिए, लेकिन वो भी प्रेफरेंस आपको देना है। तो वो प्रेफरेंस दे दें आप टेंथ जनवरी ट्वेंटी टू से पहले पहले। तो ये तो थी हिमाचल प्रदेश के बारे में अपडेट choice filling के बारे में। अब बात करते हैं हम पौंडीचेरी स्टेट की। तो पौंडीचेरी स्टेट ने सबसे पहले registration स्टार्ट किया था और इसके registration 25 नवंबर 21 तक कंप्लीट हो चुके थे, लेकिन फिर यहाँ एक ऑप्शन मिला है, इसमें आज लास्ट डेट है टेन, इसमें जो टेन जनवरी लास्ट डेट है, यानी कि इसमें जो registration कर सकते हैं वो टेन जनवरी ट्वेंटी टू।
शाम छः बजे तक कर सकते हैं। एक और अपॉर्चुनिटी मिली है कैंडिडेट को, जिन कैंडिडेट ने पहले registration नहीं किया है पौंडीचेरी स्टेट के लिए। जिन्होंने पहले registration कर रखा है उनको दोबारा से registration करने की आवश्यकता नहीं है पौंडीचेरी स्टेट के लिए। मैं आपको बता दूं कि पौंडीचेरी भी एक ओपन स्टेट है। यहाँ पर तीन private medical college हैं जहां पर candidate out state candidate admission ले सकते हैं। इसका प्रोसीजर मैं ऑलरेडी पहले वीडियो में बता चुका हूं। हिमाचल का प्रोसीजर भी मैं पहले वाले वीडियो में बता चुका हूं। तो ये एक पौंडीचेरी स्टेट के बारे में अपडेट है कि जिन कैंडिडेट ने अभी तक registration नहीं किया है और पौंडीचेरी के private medical college में admission लेना चाहते हैं मैनेजमेंट कोटा के तहत, तो वो admission सॉरी registration कर सकते हैं अभी। इसके बाद में हम बात करते हैं आगे तेलंगाना स्टेट की। तो तेलंगाना स्टेट भी एक ओपन स्टेट है। यहाँ दो प्रकार के फॉर्म निकलते हैं। इसमें एक government कोटा के लिए registration होता है और एक मैनेजमेंट कोटा के लिए registration होता है। तो ये दोनों अलग-अलग डेट में registration होते हैं। अभी जो सिर्फ registration हो रहे हैं वो government कोटा के लिए ही registration हो रहे हैं। मतलब जो तेलंगाना स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वो अभी government कोटा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद में मैनेजमेंट कोटा के लिए इसमें बाद में फॉर्म अप्लाई होंगे, जिसमें all india quota के सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं private कॉलेजेस के लिए, state quota के लिए, इसमें मैनेजमेंट कोटा के लिए। तो तेलंगाना में तीन प्रकार की सीटें होती हैं। कैटेगरी ए में government seat होती है, कैटेगरी बी में मैनेजमेंट seat होती है और कैटेगरी सी में एनआरआई seat होती है। तो एनआरआई और मैनेजमेंट के लिए ऑल स्टेट के सभी कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। उसके registration अभी स्टार्ट हुए नहीं हैं, मैनेजमेंट के registration अभी स्टार्ट नहीं हुए हैं, तो वो registration अभी स्टार्ट होंगे, तो उस समय हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। तेलंगाना स्टेट के लिए मैं आपको बता दूं कि यहाँ एक ACDS army dental college भी है। ये एक private कॉलेज है और आर्मी ट्रस्ट द्वारा ये चलाई जाती है। तो इसमें भी जो आर्मी के वार्ड से जो आर्मी के बच्चे हैं, जिनके पेरेंट्स आर्मी में सर्विस कर रहे हैं या रिटायर्ड हो चुके हैं, तो वो इसमें admission ले सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि आर्मी के लिए दो कॉलेजेज हैं। एक medical college है जो ACMS Delhi में है और दूसरा ये ACDS college है। इसकी counseling तेलंगाना स्टेट द्वारा करवाई जाती है और ACMS की counseling IPU द्वारा करवाई जाती है। तो जो भी आर्मी के बच्चे हैं, ए, मतलब जिनके पेरेंट्स आर्मी में सर्विस कर रहे हैं और वो डेंटल में admission लेना चाहते हैं, bds में admission लेना चाहते हैं, तो वो अप्लाई कर सकते हैं तेलंगाना स्टेट की counseling के थ्रू।
इसकी जो तेलंगाना स्टेट की लास्ट डेट है वो 11 जनवरी 22 रखी गई है, यानी कि 11 जनवरी 22 तक आप ACDS में भी अप्लाई कर सकते हैं और जो तेलंगाना स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। इसमें जब मैनेजमेंट के यानी कि कैटेगरी बी के फॉर्म जब निकलेंगे तब मैं आपको बता दूंगा। जब से ये registration स्टार्ट होंगे कैटेगरी बी के तब मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। उसका अलग से प्रोस्पेक्ट जारी होता है और उसके registration फॉर्म अलग से निकाले जाते हैं। तो ये अपडेट था तेलंगाना स्टेट के बारे में। अब बात करते हैं हम एमपी स्टेट के बारे में, मध्य प्रदेश स्टेट के बारे में। तो मध्य प्रदेश एक सेमी ओपन स्टेट है, यानी कि यहाँ पर first round में किसी भी कैंडिडेट को, आउटसाइड कैंडिडेट को private medical college में अलाउ नहीं किया जाता है, लेकिन second राउंड से यहाँ अलाउ किया जाता है। लेकिन registration आपको first round में ही करना होगा, चाहे आप एमपी डोमिसाइल कैंडिडेट हो या फिर आप अदर स्टेट कैंडिडेट्स हो। तो जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं, लेकिन यहाँ पर इसके लिए एक कंडीशन और है, जो अदर स्टेट कैंडिडेट हैं उनके लिए ये कंडीशन है कि यहाँ के private कॉलेज में सबसे पहले जो कैंडिडेट एमपी स्टेट से हैं वहाँ उनको seat दी जाएगी, उसके बाद में अदर स्टेट कैंडिडेट को seat दी जाएगी। तो मैं आपको बता दूं कि एमपी में private के लिए यहाँ जो डोमिसाइल कैंडिडेट हैं, वहाँ के एमपी के रहने वाले हैं, उनके लिए स्कॉलरशिप दी जाती है। private medical college में जो admission ले रहे हैं, mbbs कर रहे हैं एमपी स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट, तो उनको स्कॉलरशिप मिलती है। तो स्कॉलरशिप मिलने के कारण उनकी fees काफ़ी कम लगती है। और ये जो एमपी के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं ये private seat भी ऑक्यूपाई करते हैं, यानी कि यहाँ की private seat में भी सीटें अवेलेबल नहीं होती हैं और इसमें अदर स्टेट कैंडिडेट को मौका मिलने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं हैं। प्रीवियस ईयर में देखा गया है कि इनमें अदर स्टेट कैंडिडेट के अलावा जो एमपी स्टेट के डोमिसाइल कैंडिडेट हैं वो ही admission ले लेते हैं, बाद में सीटें वैकेंट नहीं रहती हैं। तो इनकी लास्ट डेट ट्वेल्थ जनवरी 22 है। हालांकि एमपी स्टेट के registration पहले से स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन इनकी लास्ट डेट नहीं दी गई थी। अभी इनकी लास्ट डेट दे दी गई है और ये ट्वेल्थ जनवरी 22 है। इसमें इन्होंने first round का रिजल्ट भी दे दिया है और इसमें जो अलॉटमेंट रिजल्ट होगा first round का वो 20 जनवरी 22 को होगा।
तो ये इसमें पूरा शेड्यूल है, ये शेड्यूल आप देख सकते हैं इसमें। बाकी second राउंड का शेड्यूल बाद में आएगा। तो ये चार स्टेट के बारे में अपडेट था जो मैंने आपको बता दिया है। अगर आप ये चार स्टेट में अप्लाई करना चाहते हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तेलंगाना को छोड़कर बाकी तीनों ओपन स्टेट हैं, तो आप इसमें admission ले सकते हैं। बाकी स्टेट्स के बारे में जैसे जैसे अपडेट मिलेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और लेटेस्ट अपडेट। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।